स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं, इसमें आपको मालदीव के विदेश मंत्री के साथ चाइना का एक आदमी दिख रहा है जो बेहद महत्वपूर्ण है। वहीं एक दूसरी तस्वीर देख रहे हैं आप, यहाँ पर मालदीव के मिलिट्री के साथ पाकिस्तान के हाई कमिश्नर दिख रहे हैं। जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा था तो वहीं दूसरी तरफ मुइजू के ऊपर भीषण संकट टूट पड़ा है। क्या मुइजू का तख्ता पलट होगा? ये जो तस्वीर देख रहे हैं, चार लोग बैठे हुए, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण तस्वीर बन गया है इस वक्त मालदीव का। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, बहुत बुरी तरीके से मालदीव के राष्ट्रपति फंस चुके हैं। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं, ये जो छोटे-छोटे द्वीपों का समूह है ये है मालदीव। मालदीव और चाइना के बीच 1977 से पहले तक कोई भी संबंध नहीं था, दोनों के बीच राजनयिक संबंध नहीं थे। चाइना इस तरफ ध्यान नहीं देता था। फिर 1977 में मालदीव के और चाइना के बीच में राजनयिक संबंध स्थापित हो गए। दोनों एक दूसरे देश को मान्यता देने लगे, दोनों के राजदूत एक दूसरे के देश में आए। अब यहाँ पर 1990 के बाद और 2000 में खास तौर पर चाइना ने रुचि दिखानी शुरू कर दी। चाइना ने क्यों रुचि दिखानी शुरू कर दी तो आपको बता दें इसके पीछे कारण था। ये जो मालदीव को देख रहे हैं आप, वैसे तो छोटे-छोटे द्वीपों का समूह है, कुछ खास नहीं है, लेकिन इसके पास जो है ना, ये जो इकोनॉमिक क्षेत्र है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, ये इसके पास काफी बड़ा है हिंद महासागर। और ये जो है ये करीब करीब तीन लाख पच्चीस वर्ग किलोमीटर का है। चाइना ने जब इससे संपर्क साधा तो उसे इस चीज का भी ज्ञान हो गया। और इसके बाद चाइना का रूट क्या है व्यापार करने का, मैप को ध्यान से देखेंगे। चाइना व्यापार करने के लिए इस्तेमाल करता है साउथ चाइना सी से होते हुए मलक्का स्ट्रेट, और मलक्का स्ट्रेट से होते हुए ये पहुंचता है इधर व्यापार करने के लिए। तो इसका रूट जो है ना, ये मालदीव के आसपास पड़ता है। मालदीव के आसपास रूट पड़ने की वजह से चाइना ने ये सोचा कि दो चीजें, एक तो इसके पास एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक जोन है और दूसरी बात ये है कि इसके क्षेत्र में तेल गैस वगैरह भी सब कुछ ही है और रणनीतिक रूप से इतना महत्वपूर्ण है कि अगर मैं यहाँ पर अपना एक बेस बना लूँ या इस देश को पूरी तरीके से अपने कब्जे में ले लूँ तो यहाँ से मुझे भारत को कंट्रोल करना हो, श्रीलंका को कंट्रोल करना हो, अपना व्यापार कंट्रोल करना हो, मलक्का स्ट्रेट में सुरक्षा करनी हो तो हर चीज के लिए मदद मिलेगी। अब पहले से मालदीव क्या था, भारत को अपना दोस्त मानता था, शुरू से यही चीज यहाँ पर चलती आई थी। दोनों के बीच में बहुत बढ़िया सहयोग था बहुत पुराने समय से, लेकिन इस सहयोग को चाइना तोड़ने में सफल रहा। 2000 से कोशिश करते करते मालदीव ने 2009 में चाइना में अपना दूतावास खोला और उस समय के राष्ट्रपति नशीद ने 2010 में चीन का दौरा किया। जब नशीद ने चीन का दौरा किया तो चाइना ने उसके सामने एक बहुत बड़ा पैसे का फंड रख दिया और कहा कि हम एक विशाल आवास परियोजना बनाएंगे। नशीद जब घर वापस आए तो इन्होंने कहा कि नहीं, मैं India फर्स्ट की नीति में ही चलूंगा, भारत के साथ ही चलूंगा। जब 2010 में भारत के साथ चलने की बात आई तो 2012 में तख्ता पलट हो जाता है और नशीद को सत्ता से हटा दिया जाता है। इसके बाद कौन आ जाता है? अब्दुल्ला यामीन। अब्दुल्ला यामीन मालदीव को चीन के करीब लाने के लिए सब कुछ करता है। बीआरआई साइन कर लेता है, बहुत बड़े पैमाने पर कर्ज ले लेता है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर लेता है और यहाँ तक कि जॉइंट नेवी ऑब्जर्वेशन फैसिलिटी बनाने के लिए भी तैयार हो जाता है। मतलब चाइना के जो जो इरादे थे उन सब के लिए अब्दुल्ला यामीन हाँ कह देते हैं। यामीन सरकार की नीतियों से भारत और मालदीव के बीच में तनाव आ गया। 2015 में पीएम मोदी मालदीव का दौरा करने वाले थे, लेकिन उन्होंने रद्द कर दिया। भारत ने आपत्तियां दर्ज की। 2016 में एक नहीं तीन तीन युद्धपोतों को, चीनी युद्धपोतों को यात्रा की अनुमति दी गई। उसके बाद 2016 के बाद 2018 में इब्राहिम सोलिह यामीन को हराकर राष्ट्रपति बने। इन्होंने फिर से India फर्स्ट विदेश नीति का समर्थन किया, लेकिन 2023 में चीजें बदल गई। मोहम्मद मुइजू फिर सत्ता में आ गए और चाइना ये मौका छोड़ना नहीं चाहता है, इसलिए इस बार चाइना ने जल्दी जल्दी सब काम करना शुरू कर दिया। शपथ ग्रहण समारोह हुआ कि नहीं हुआ, उसके बाद तुरंत से एक मुलाकात और मुलाकात के तुरंत बाद यहाँ पर जासूसी जहाज को भेज दिया। हालांकि मालदीव ने कहा कि ये जासूसी जहाज नहीं है और ये तो सिर्फ खाना पानी दाना पानी लेने के लिए आया है, ये कोई भी रिसर्च नहीं करेगा। पर धड़ाधड़ इस वक्त यहाँ मालदीव में उतर रहे हैं चाइना के लोग और इसे देखकर ऐसा लग नहीं रहा है कि जो ये कह रहा है वही है। पर्दे के पीछे बहुत सारी चीजें नजर आ रही है। अब ये जो शख्स उतरा है ये कौन है? लियू गुझोंग। और कौन है ये? Vice premier of state of council. इससे पहले पहुंची थी वॉइस इंटरनेशनल मिनिस्टर। अब यहाँ पर बहुत तेजी से ये दोनों ही नहीं और भी कुछ चीजें हो रही हैं। स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं आप। ये तस्वीर पाकिस्तान के हाई कमिश्नर और मालदीव के अधिकारियों की मुलाकात की है, जहां ये मालदीव के सैन्य अधिकारियों से मिल रहे हैं। हालांकि ये मुलाकात औपचारिक मुलाकात भी हो सकती है, पर सैन्य अधिकारियों से मिलने का मतलब समझ में नहीं आया। सामान्यतः हाई कमिश्नर विदेश मंत्री तक सीमित रहते हैं। खैर, ये चीजें बता रही हैं कि भारत के खिलाफ एक खिचड़ी पक रही है यहाँ पर। पर क्या ये खिचड़ी सफल हो जाएगी? तो आपको बता दें, ये खिचड़ी इतनी आसानी से सफल नहीं होगी। स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं आप, ये तस्वीर है मालदीव के दो प्रमुख पार्टियों की और दोनों ही विपक्षी पार्टी हैं। सदन में कुल सतासी सदस्यों की सीट है और 55 सीट रखने वाले दोनों मुख्य विपक्षी दलों ने खास तौर से पड़ोसी और अहम साझेदार भारत के साथ खराब होते रिश्तों पर चिंता व्यक्त की है। दोनों ने कहा है कि मुइजू का रुख भारत विरोधी रुख है और ये जो विदेश नीति अपना रहे हैं ये लंबे समय में मालदीव को बहुत बड़ा झटका देगा। इन्होंने एक जॉइंट स्टेटमेंट भी जारी किया है और इस जॉइंट स्टेटमेंट में इन्होंने कहा कि जिस तरीके से और जिस डायरेक्शन में ये फॉरेन पॉलिसी जा रही है ये बहुत गड़बड़ है और देश की जो फाइनेंशियल स्टेटस है उसमें भी ये छिपा रहे हैं बातों को। जो एमओयू साइन हो रहा है फॉरेन पार्टी से उसके बारे में भी नहीं बताया जा रहा है और बहुत सारे पॉलिटिकल लोगों को चुना जा रहा है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं, कहा जा रहा है फ्रीडम ऑफ प्रेस को भी यहाँ पर दबाया जा रहा है। दोनों पार्टियों ने स्क्रीन पर देख सकते हैं जॉइंट स्टेटमेंट जारी की है। अभी मालदीव में बहुत सारा खेल होना बाकी है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।